बॉलीवुड में अगर कोई सुपरिश्टार अपने सभी फैंस को सबसे ज़्यादा खुसर रख सकता है तो वो हैं सिर्फ और सिर्फ ओनली अक्षे कुमार सर जी यहां दोस्तों क्यों की सुपरिश्टार अक्षे कुमार सर की एक साल में चार फिल्में रिलीज होती हैं जिस यूं का प्रोमुसन स्टार्ट करदिया है तो आज के इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं रखचाबुड को एक्षबर ने दो बैक टू बैक फिलॉप फिल्म का सामना करना पड़ा है, जेंसे कि बच्चन पांडे और समराट पर दीराच्यों होँआन, लेकिन दोस्तों रक्चाबंदन फिल्म इन दोनों फिल्मों से अलग है, जेंसे कि अतरंगीरे फिल्म एक बहुती बहतरीन फिल्म थी, उसी तरह से रक्षाबंदन फिल्म भी बहत्रीन रहने बाली है क्योंकि फिल्म के डायरेक्टर है आनंद एर राज जनों नहीं अतरंगीरी फिल्म को डायरेक्ट किया था और फिल्म में सबसा बड़ा प्लस पॉइंट ये भी है क्योंकि इस फिल्म में भाई बेन का जन्मों जन्मों का बंधन बताया गया है वालाकि बात करां फिल्म के ट्रीलर की रिलीज डेट में तो दोस्तो र॑क्षा ? ट्रीलर एकीईंस उनको रिलीज किया जाएगा एक यह आज 18 जून मैं तो र॑क्षा बंधन फिल्म कैस त्रेलर आज 6Bंधों तीन दिन बाद बहुत ही अच्छी फिल्म आ रही है हाला कि दोस्तों आप लोग कमेंट करकर बताना कि आप लोग रक्षय बंदन फिल्म के ट्रीलर के लिए कितनी ज़्याद एक्साइटीड है और आप लोग इस फिल्म के लिए कितनी ज़्याद एक्साइटीड है आप लोग अपनी रहा कमेंट करकर जरूर बताना